नमस्कार, मेरे साभी users को जो भी इस वीडियो को डेख रहे हैं, जो भी मेरे student हैं उन सभी को वेरे वेरी गुड आफ्टर नों, गुड ईगुड बॉनिंग, जिस समय वो वीडियो को डेखें और जैसा कि हमने कहा था बिटा कि हम जो है एक एक करके आपके लिए पूरी MFT पढ़ा के रख देंगे आपको सारी चीजों के बारे में बताएंगे आज उसी में हम स्टार्ट करने वाले हैं Electro-Estatics का portion स्टार्ट करने वाले introductory lecture होगा ये पहला मेरी उम्मेद है कि जितने बच्चे इसको देख रहे हैं इस parts को जो क्योंकि इसमें theory parts हम आपको बताएंगे Electro-Estatics के बारे में ये कहां से create होता है क्यूं हम लोग इसका use करते हैं कौन से ऐसे factor है जो Electro-Estatics में बहुत major role play करते हैं एक एक करके आपको सारी चीज़े बताएंगे आपके पास बस एक request है हमारा कि आप जहां कहीं भी हो इस channel को एक बार subscribe कर दीजिए इस videos को एक बार like कर दीजिए जहां कोई problem है मुझे नीचे comment box में लेके बता दीजिए एक प्रयास है आपके पास इस इच्छा के स्थर को पहुचाना है उसे में हम लोग सुरू करते हैं बेटा Electro-Estatics तो यहां से start करते देखिए बेटा देखो यहां पे जो है यह दो टम से मिलके बना हुआ है एक Electro है और एक Estatics है यानि कि Electro का मतलब Charge के बारे में बात कर रहा है यह हमारा Charge हो गया और Charge के Position के बारे में बात कर रहा है यानि कि Stable हुआ है वो यानि कि जो Charge है वो Estatics Position पे है अभी हमारे एजंसंस में हम यह मान के चल रहे हैं कि Charge जो है वो Move नहीं करा रहा है है वो एक aesthetics position पे है हमारा देखो जहां कहीं सी भी electrostatics का सुरुवात हुआ तो उनका जो medium हुआ वो charge हुआ कहीं ना कहीं हमारे ब्रह्मान्ड में कोई charge है जो कहीं ना कहीं create कर रहा है charge के इसको समझने के लिए बेटा एक scientist थे कुलम्स जी कुलम्स जी ने बताया कि अगर कोई एक charge किसी दूसरे charge के संपर्क में है यानि कि वो एक charge किसी दूसरे charge के अगर near about आ रहा है या एक charge कहीं पे भी हो उसके कारण एक दूसरे charge पे एक force लगता है वो force जो होता है वो कहला या columb force की उसकी condition क्या हुई कि उसकी condition में हमने कहा कि जो force create हो रहा है ये तीन बातों को लेके चलेगा पहला ये जो force है उन चार्ज को जो दो लाइन चोड़ेगी उसी लाइन में होना चाहिए दूसरी चीज दोनों charge के magnitude को multiply करिए तो उनके product के directly proportional होता है तीसरी चीज वो जो दो चार्ज हैं उनके बीच में एक डिस्टेंस होगा उस डिस्टेंस के स्क्वाइर के यूनिवर्स्टी प्रपोर्शनल होना चाहिए तो कुलम साब ने बहुत साब सब्दों में कह दिया कि अगर आपको फोर्श पता चल जाए और फोर्श की उन्हेंने टेंडिनसी क्या बताई कि एक चार्ज कहीं है और एक दूसरा चार्ज कहीं पे है एक चार्ज दूसरे चार्ज पर एक फोर्श लगाता है अगर इनकी पोल हुआ है अगर उसको हम charge से divide कर दे तो हमारा जो value निकल के आती है that is called field निकल के आती है जिसको हम लोग कहता है electrostatic field यानि की force per unit charge तो कहीं ना कहीं अगर हम आप से बात करें कि बेटा field के लिए किसके requirement जरूरी है तो field के लिए जरूरत है charge का अब ये रूप है charge के उसमें एक एक कर के आएगा जिसे मालो एक हमने कहा कि कहीं पर point charge होगा यानि कि एक charge है जो point के farm में कहीं रखा होगा फिर आएगा हमारे पास एक line charge आएगा यानि कि कहीं ना कहीं एक line है उस पर पूरा charge का distribution है उसके कारल भी field produced होगा फिर हम कहेंगे कि surface होगा यानि कि पूरी पूरी एक sheet होगी जिस पर charge का हमने distribution कर रखा है फिर हमने कहा नहीं पूरा एक volume होगा तो उस volume charge के कारल भी कुछ values आएगी क्योंकि field का जो measure source है वो क्या है बिटा charge है charge से ही field produced होगता है अगर charge से field produced होगा तो हम जान जाएंगे कि इतनी तरीके से हमारे पास field आ सकती है इन सब को समझने से पहले हमें किसको समझना होगा force को समझना होगा ये force जो आया इसके बारे में किस ने बताया था Q-Lumns आपने बताया था इसको Q-Lumns law के नाम से जाता है ये Q-Lumns ला में इन्होंने क्या कहा था कि अगर कोई force है तो वो directly proportional होगा किसके इन दोनों charge के multiplication के मान लो एक charge Q1 होगा एक charge Q2 होगा इन दोनों charge के product के directly proportional होगा ये जो force होगा हमारा ये इन दोनों charge के distance के square के इन दोनों को मिला लो तो जो force आएगा ये proportionality का sign में आ जाएगा और किस में आ जाएगा Q1 Q2 upon R square में आ जाएगा इस proportionality का sign हटता है तो हम कहते F is equal to K Q1 Q2 upon R square हो जाता है इसी K को एक constant इसकी value निकालते हैं यहाँ पे K की value होती है 1 upon 4 by epsilon 0 यहाँ से इसकी value को रख दीजिए यहाँ से इस value value को रखेंगे तो हमारी force की जो value निकल के आएगी वो आ जाएगी 1 upon 4 by epsilon 0 Q1 Q2 upon R square यह तो एक simple force निकल के आया और यह force का mathematical रूप था चूकि हम लोग किसके बारे में study कर रहे हैं हम लोग study कर रहे हैं E, M, F, T के बारे में यानि कि हमें सारी चीजों को कैसे समझना है हमें सारी चीजों को field theory में समझना है और field theory में हमने आपको बता रखा था विटा field theory का जो platform था वो क्या था? vector था यानि कि अब इसी force को हम vector के form में समझेंगे field को हम vector के form में समझेंगे तब उसकी value को हम लोग calculate करेंगे तो देखिए इसको कैसे होता है ये अब आपको हम ये तो एक simple mathematical form था अब एक एक करके सब को समझाना स्टार्ट करते हैं कुलंब्स ला के बारे में हमने बताया कि जो दो charges है उनके product के directly proportional होता है जो उनकी बीच का distance है उसकी square की universally proportional होता है अब इसी को vector analysis से समझने की कोसिस करते है कहा गया कि बेटा अगर एक कोई charge है हमारे पास मान लो एक charge है हमारे पास Q1 और एक charge है हमारे पास Q2 इस बार हमने जो origin लिया है जो एक charge लिया है जिस charge के कारण इस पे हम लोग field को calculate करेंगे मान लोग यहां पे कहीं एक origin है तो origin पे origin से एक distance पे एक charge हमारे पास रखा हुआ है यह charge Q1 था तो यह distance R1 पे है और हमने कहा यह charge Q2 है तो यह जो है R2 पे है चुकि यह vector के बारे में बात कर रहा हूँ तो यह vector दे रखा है अब force क्या कहा इन दोनों charge को मिला दीजी हमने मिला दिया और इन दोनों charge को अगर हम मिलाएंगे तो यह जो distance होगा मान लो इसको capital R हमने मान लिया इसकी position कैसे निकालेंगे 1,2 से निकालेंगे यह भी एक vector होगा vector का मतलब अगर हम आप से कहें बेटा R1 है ये plus R1,2 है simple सा एक है दूसरे का tell तो यह किसके बराबर हो जाएगा resultant के बराबर हो जाएगा यानि कि यहां से capital R 1,2 की value निकाल लो तो बेटा कित्ता हो जाएगा R1 minus R 2 हो जाएगा ठीक है ना इस चीज को sorry R2 minus R1 इस value को इस तरफ लेके जाएगे तो यह हमारा distance निकल के आ जाएगा अब देखो क्या करना है हमने कहा कि अगर एक charge है एक charge दूसरे charge पर एक force लगाता है मालो charge Q2 ने charge Q1 पर force लगाया मतलब Q2 के कारण force किस पर लग रहा है Q1 पर लग रहा है और उसकी direction जो हो गयाएगी इस तरफ हो जाएगी तो हमने कहा यह जो force है यह कौन सा force है F किस ने लगाया है Q2 ने लगाया है किस पर लगाया है 1 पर लगाया है और force हमें पता है कि vector quantity होती है ठीक है अब आपने कहा नहीं इस charge ये कारण इस पर भी तो force लग सकता है हमने कहा very good लग सकता है बेटा यह हमने force लगा दिया अब आपकी force हमने कौन लगाया है Q2 ने Q1 पर लगाया तो 2 1 हो गया आपकी Q1 Q2 पर लगा रहा है तो हम कहेंगे ना कि ये force लग रहा है अच्छा इसी को mathematical अगर समझने की कोशिस करते हैं तो F12 की value किती हो जाएगी बेटा according to the columns लाके according देखें तो ये force जो है directly proportional है किसके दोनों charge के product के directly proportional होता है ये जो force है हमारा ये directly proportional होता है किसके inversely proportional 1 upon इनके बीच के distance के square के proportional होता है बस हमें में आया जो भी vector आया है उसके बीच का उसका एक magnitude होगा उसका square कर देंगे अब आपको क्या करना है इन दोनों question को मिला लेना है तो हमने force निकाला है force एक से दो पे निकाल रहे है तो कित्ता हो जाएगा बेटा हमने लिखा के q1 q2 upon r अगर हम इसको भी ले सकते हो चाहे r12 ले लिया हमने small में ही r12 का square अच्छा ये तो vector quantity है ना ये तो पूरा magnitude है तो इसका direction भी तो होगा इसका direction unit vector एक से दो की तरफ होगा तो यानि कि force का formula क्या निकल के आया बेटा force charge q1 ने charge q2 पर लगाया है force on q2 on q2 due to q1 की कारण लगा है तो q1 q2 upon r12 का whole square और ये हमने unit vector लगा रखा है अच्छा हमने आपको बताया था बेटा a12 की value होती कितनी है a12 की अगर हम value बात करें तो ये हो जाएगा distance के respect में बात कर रहा है तो unit vector distance के respect का मतलब क्या हो गया vector r12 का vector upon r of around 2 के इसको हमने small में दिखाया ठीक है ना तो अब क्या करिए इस value को यहाँ पर रख दीजीए तो देखे क्या निकल के आएगा f12 vector की value k की value हमने आपको बेटा भी बता रखी थी 1 upon 4 pi epsilon 0 charge कितना है q1 पहला charge है q2 दूसरा charge है और देखो r12 का square यहाँ पे है और r12 यहाँ पे है तो ये कितना हो जाएगा बेटा r12 का hole cube हो जाएगा और साथ में हमें क्या मिलेगा r12 का position vector मिल जाएगा यह हमने calculate करके निकला है force के बारे में this is called coulombs law ठीक है ना तो यह हमारा coulombs law है यह बहुत important है coulombs law के बारे में अच्छा यह तो हमने सिर्फ 2 charges को लेके कहा है अच्छा आप कह सकते है कि सरगत 3 charges, 4 charges, 5 charges बहुत सारे charges रखे हो तो किसी 1 charges को हम क्या करेंगे reference मान लेंगे और उस charge के कारण सारे charge पे हम क्या निकाल लेंगे force को calculate कर लेंगे तो अगर उसके formula में हम बात करें कि बेटा अगर 1 से ज़्यादा charges हो तो किसी 1 charge को हमने क्या किया reference मान लिया उस charge के कारण एक charge पे force निकाला उस charge के कारण दूसरे charge पे force निकाला, उसी charge के कारण तीसरे charge पे force निकाला उसी charge के कारण force पे force निकाला और सारे forces को हमने क्या किया calculate कर दिया तो अगर हम आप से कहें कि जो फोर्सेस की वैलू आई है माल लो एक फार्मूला हम आपके पास जनरल बनाना चाहते हैं कि सम आफ फोर्सेस डिव टू अगर एक से ज़्यादा चार्जेस है आपके पास तो देखो फार्मूला कैसा होगा तो अगर हम फार्मूले की बात करते हैं तो उसको देखो कैसे होगा भाई एक चार्ज को हमने रिफरेंस ले लिया माल लो यहाँ पे Q1, Q2, Q3, Q4 यहाँ पे एक चार्ज हमने क्यो ले लिया है बात समझो इस चार्ज की कारण इस चार्ज पे एक फोर्स निकालेंगे इसकी डारेक्शन इस तरफ होगी ठीक है इस चार्ज की कारण इस चार्ज पे एक फोर्स निकालेंगे इसकी डारेक्शन इस तरफ होगी ठीक है इस चार्ज की कारण इस चार्ज पे फोर्स निकालेंगे इसकी डारेक्शन इस तरफ होगी यानि कि एक चार्ज मालो इसका डिस्टेंस हमने R1 ले लिया, ये R2 ले लिया, ये R3 ले लिया, ये R4 ले लिया, बहुत सारे charges को हमने ले रखा है, तो हम कहें कि sir अब force बताइए, तो अब जो force होगा मानलो total force हमने ले लिया है, तो कितना है, मानलो F1 है, F2 है, F3 है, F4 है, अगर और होते इस तरीके से, तो हम dot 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 करके लिग देते, अच्छा, इनको solve करेंगे, इनको solve करेंगे, तो कितना आ जाएगा बेटा, जो एक charge common है, उसको तो हमने बाहर रख दिया, एक charge हमारे पास common है, formulae में 4 pi epsilon not क्या है, constant है बाहर आ गया, अच्छा, दूसरा charge, अगर Q1 के लिए लगाते, तो यहाँ पे Q1 होता, plus R square चल रहा है, बास समझ रहे हो न, यहाँ पे जो R square है, अगर हम कहें कि इसको vector form में लिखो, तो इसको vector form में भी लिख सकते हैं, इस form में, इस form में लिखना चाह रहा हैं, तो हमने क्या किया, इसका एक general terms बनाया, general terms देखो, हमने क्या किया, एक summation लगा दिया, भाई बहुत सारे charge हैं हमारे पास, summation की बाद हमने कहा, यह K की value एक से लेकर, आप कहां तक ले जाओ, N तक ले जाओ, तो जो दूसरा charge है, उसको हमने कहा Q of K कर दो, Q of K करने के बदद अब इस vector को आओ, R12 की value बेटा हमने किती निकाली थी, R12 को अगर calculate करो, याद ना हो तो फिर से देख लिया करो, कोई दिक्कत नहीं है, यह Q1 का था, यह Q2 का था, यह R1 था, यह R12 था, यहां से R12 निकाला था हमने, तो कितना आया था, R12 की value अगर देखो बेटा किता आ जाएगा, यह आ जा है, तो इसके बारे में लिखेंगे, तो हमें क्या चीज निकल के आयेगा, हम इसको लिख सकते हैं, सिर्फ इतने को देखो, R12 का मतलब क्या, R2 minus R1 है ना, तो R2 minus R of K लिख सकते हैं ना, अगर हम comparison की बात करें, तो R2 minus R of K, R2 से यह नहीं, सौरी, यह directly R, अब देखो यहां पे K1 रखोगे, तो R1, K2 रखोगे, तो R2, K3 रखोगे, तो R3, साथ में क्या रहेगा, साथ में हमारा रहेगा, R minus R of K का मॉड, कौन सी वेलू आएगी, होल क्यूब आएगा, देखो, जो यहां पे वेलू निकली है, R12 निकला है ना, R12 देखो हमने यहां पे निकाल रख करें, तो देखो कुछ इस तरीके से लिखे हैं हम, मॉड आफ, R2 minus R1 का होल क्यूब लिखा है, और यह जो R12 लिखा है ना, इसको हमने कैसे लिखा है, यह R2 minus R1 लिखा हुआ है, देखो उसी को हमने ब्रेक करके लिख दिया है, अब इसी से हम जनरल फार्मूला बनाना चाह रहे हैं, K की वैलू 1 रख दो, K की वैलू 1 रखने का मतलब एक चार्ज यह है, और एक चार्ज तो हमारा क्यू था ही, भाई, कुलम्स ला तो तभी लगेगा ना, जब कम से कम दो चार्ज हो, एक चार्ज में थोड़ी कुलम्स ला लगेगा, ठीक है, तो यह हमारा जनरल ट का हम लोग distribution कर रहे हैं उसको अगले वीडियो में देखिए आप लो ठीक है